उनकी कलम कल्पना को आकार देती है समाजिक संदेश फैलाने के लिए वकागस और पेडों पर प्रतिश्चित व्यक्तियों की छवियों को उकेर कर कुछ अलग करने का शौक रखते हैं पुलिशा के इस युवा कलाकार में राजे के सम्मानिक साहितिकार, मनोजदास, मूर्तिकार स्वर्गे, दगुनात महापात्र समेथ कई प्रमुक हस्तियों के चित्र बनाए हैं इसके जरिये उन्होंने समाज में उनके योगदान के लिए श्रधान्ज लिदी है मयोर्भंज जिले के अगड़ा गाउं की रहने वाले समरेंद्र बहरा पेडों पर नकाशी और कुछ अलग करने की कला की बदावलत इलाके में खास चल्चा में हैं कला की प्रती उनके जुनून ने उन्हें रचनात्मक शित्र में एक अलग पहचान दिलाई हैं बहरा पेडों पर प्रसर्द हस्तियों के चहरें केरते हैं उनकी कला देखने वालों को अकरशित करती है और सभी उसकी तारीफ करते हैं मैं वच्पन से इस कला पर काम कर रहा हूँ मैं दिरिश्च कला में हूँ लेकिन मैं आम तोर पर प्रिंटिंग कला का काम करता हूँ कुछ अलग करने के लिए मैंने यह अनुठी कला को चुना है मैंने कलम पर लेखक मनोजदास की छवी हैं और मिट्टी के दीपक की कालिक से पदमस्री रगनात महापात्र को सरदहांजली दी है वह जहां भी बैठता है कुछ पेंट करता है वह कला में माहिर है, मुझे उसकी कला पर गर्व है हमारे गाउं को भी उस पर गर्व है केंद्र पाड़ा जिले के एक निजी कॉलेज में आठ लेक्चुरर के रूप में कारिरत बहरा को राज्य और बाहर से कई पुरस्कार और तारीफ मिली है उनकी जटिल कलाकृतियां इस शेत्र में उनकी विशेशक गिता को बया करती है जब वह बच्चा था तो वह इस प्रात्मिक विद्याले में आया करता था वह अक्सर दिवार पर चित्र कारी करता था वह एक अच्छा चात्र था उसने महात्मा गांधी या जवाहरलान नहरू के चित्र बनाए थे जब पूरी दुनिया कोरोना महामारी की वज़ा से धपसी पड़ गई कलाकार समरेंद्र ने अपनी रचनात्मकता और कल्पना का इस्तिमाल अपने और समाज के लिए कुछ उपयोगी करने के लिए किया आत्मनिर्भर बनने की चाहत रखने वाले युवाओं के लिए एक उदारन पेश करते हुए समरेंद्र ने कहा अगर किसी के पास द्रण इच्छा शक्ती है तो जो चीजें उपयोग के लाइक नहीं है उनका भी इस्तेमाल उत्पादक तरीकी से कर सकते है परियाप्तु फंड और सरकारी सहायता युवा कलाकार को उसके जुनों को आगे बढ़ाने में मदद करेगा जिसे वा समाज में ज्यादा योगदान दे सकेगा ब्यूरो रिपोर्ट एटीवी भारत